हलो फ्रेंट वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल माई हिरोज हेल्थ मैं परुईन गरेवाल एक बार फिर से हाजिर हूँ एक और बहतरीन हेल्थ टिप्स के साथ दोस्तो थमनेल देखकर आप लोग समझ चुके हैं कि आज हम किस बारे में बात करने जा रहे हैं आपको सिर से जुड़ी कोई समस्या है तब ही आप ये वीडियो देख रहे हैं दोस्तो आज का जो हमारा नुस्का है वो बेहतरीन तो है ही उसके साथ साथ बिलकुल साधारन है प्लस नुस्के में जो चीजे परियोग की जाएंगी वो आसानी से आप सब लोगों के घर में मिल जाएंगी तो दोस्तो नुस्के का परियोग करके आप अपने सिर के अंदर जो खाज-खुजली की समस्या है या फिर आपको छोटी-छोटी सुनसियां है आपके सिर में या फिर आपके सिर की जो तौचा है वो कठोर हो गई है उस पर पपड़ी बनने लग गई है इसी के साथ आपको डेंडरफ की समस्या है वो भी जड़ से खतम हो जाएगी प्लस नुस्के का परियोग करने से आपके जो बाल है वो भी मुलायम होंगे तो दोस्तो वीडियो को आखिर तक पूरा देखे हम विश्तार से इस बारे में बात करेंगे और आपको बताएंगे कैसे क्या करना है ताकि आपकी ये समस्या जड़ से खतम हो सके दोस्तो उससे पहले एक जरूरी सुचना आप सब लोगों के लिए दोस्तो अगर आपके आजपास या फिर किसी को भी स्लिप डिस, सर्वाइकल, बैक पेन या फिर जोइन्स पेन से जड़ी कोई समस्या है तो एक बार आप हमसे कॉंटेक्ट जरूर करें हम बिना किसी दवाई के आपकी जो समस्या है यानि कि आपकी जो कमर दर्द है या फिर जोडों का दर्द है यानि कि घुटनों का दर्द है या फिर गर्दन का दर्द है उसका पूरण रूप से समाधान करेंगे बिना किसी दवाई के और जड़ से हमेशा के लिए आपकी ये समस्या खतम हो जाएगी तो आप एक बार हमसे contact जरूर करें आप हर परकार की दवाई खा कर ठक चुके हैं साथ ही दोस्तो काफी साल हो चुके हैं आपकी समस्या को चाहे आपकी समस्या 50 साल पुरानी ही क्यों ना हो हम आपकी समस्या को जड़ से खतम कर देंगे दोस्तो ओप्रेशन करवाने से भी इस समस्या का पूरन लूप से समाधान नहीं मिल पाता कुछ टाइम के बाद ये समस्या फिर से होने लग जाती है तो दोस्तो एक बार आप हमसे कॉंटेक्ट जरूर करें और दोस्तो अगर आपको ये समस्या अभी शुरू हुई है तो आप अभी कॉंटेक्ट करें क्योंकि दोस्तो टाइम के साथ साथ ये समस्या धीरे धीरे बटने लग जाती है और आपको फिर ठीक होने में भी उतना ही ज़्यादा टाइम लगता है तो दोस्तो आज ही हमसे संप्रक करें और अपनी इस समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा पाएं दोस्तो आपका ज़्यादा टाइम खराब ना करते हुए अब हम बात कर लेते हैं कि हमें कौन सा नुसका अपलाई करना है जिससे हमारे सिर से जुड़ी सारी समस्याएं खतम होसके तो दोस्तों आपको करना क्या है आप निम्बू का रस लें उसके साथ सर्सों का तेल लें सर्सों का तेल सुध हो वो सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा उसके रिजल्ट्स जल्दी ही देखने को मिलेंगे और आपको किसी परकार का कोई नुकसान भी नहीं होगा तो दोस्तों निम्बू का रस और सर्सों का तेल दोनों आप बराबर मातरा में लें उसे अच्छे से मिक्स करें और आप अपने सिर पर अपलाई करें हलके हाथों से आप अपने सिर की मसाज करें उसके बाद इसको 30-40 मिन्ट रहने दे उसके बाद आप दही से आप अपने सि तम हो जाएगी तो आप इसका परियोग जरूर करें और अपने सिर्ख की समस्या को कहें टाटा बाई बाई दोफ्तों इसी के साथ आज के लिए बस इतना ही जल्दी ही मिलते हैं एक और बैतरिंग हेल्ज टिप्स के साथ